नीबू बना जान का दुश्मन योवक ने निगला साबोत नीबू डॉक्टर्स ने ऑपरेशन कर निकाला भारत में फिलाल नीबू अपने बढ़ते दामों के कानट चर्चा का विशय बना हुआ है और तरह तरह के मीम और जोक्स नीबू पर बनाय जा रहे हैं और सोशल मीडिया पर सेयर किये जा रहे हैं लेकिन यहां खबर को चला गए एक धार में कारकरम के दोरान योवक ने नीबू निगल लिया नीवू गले में जा फसा जिसके कानड युवक को सांस लेने में समस्या होने लगी और इस्तिती ये हुई कि नीवू ना निगला जा रहा था ना उगला और नीवू फसने की बज़े से युवक की आहार नाल पर भी तेजी से दबाव बन रहा था इसी अवस्ता में युवक के परीजन ततकाल उसे सागर के राय होस्पिटल लेकर पहुँचे जहां डॉक्टर अंसुल नेमा और सरजन डॉक्टर संतोस राय ने ऑपरेट कर नीवू को बाहर निकाला ऑपरेशन के बाद युवक पूरी तरह स्वस्थेवा जल दी उसे हस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया जाएगा युवक के लास्ते संबंदित अन्य जानकारी देती हुए डॉक्टर अंसुल नेमा ने बताया की नमस्कार मेरा नाम डॉक्टर अंशुल नेमा है मैं राय होस्पिटल में एनेस्थीसिया एंड क्रिटिकल केर में कंसल्टेंट हूँ रात को करीब 11-12 वजे के बीच में 25 वर्स का युवक हमारे पास आया जो किसी धार्मे कारी करम में शामिल हुआ था उसने पूरा नीवू जो है वो निगल रहा था या कुछ कर रहा था तो वो फज गया था तो उसके कारण से मरीज की जो सांस की नली है उस पे प्रेशार आ रहा था और मरीज को सांस लेने में तकलीफ हो रही थी मरीज बोल नहीं पा रहा था और काफी डिसकमफर्ट था उसको तो डॉक्टर संतोस राय सर और मैंने मिलके तता हमारी पूरी टीम ने मिलके पेशेंट को ततकाल ओटी में लिया और उसको पूरा बेहोश करके और करीब एक गंटे मेंनत करके हमने नीबू को बाहर निकाला है और अब पेशेंट स्वस्थ है और सास भी अच्छे से ले पा रहा है और बात भी कर रहा है और शीगरी हम उसको डिस्चाज करेंगे धन्यवाद